हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको पॉईजन आईवी ये 1992 की एक ड्रामा थ्रिलर मुवी को एक्स्प्रेंड करने वाला हूँ इस मुवी में एक टीनेज लड़की जो बहुत ही अकेली होती है उसके एक फ्रेंड बनती है इस लड़की की फैमिली में उसकी फ्रेंड आने के बाद सब कुछ तबा होने लग जाता है यह इस मुवी की स्टोरीलाइन है तो चलिए इस मुवी को एक्स्प्रेंग करना स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमें जंगल का स्पॉट दिखता है जहां पर जूला विगरा होता है यहां पर सब movie जंगल हुट कर ने के लिए आते है यहांपर हमारे मेन कै Sukmasana 臭ी जूल जूल रही होती है और भी एक मेन कैरेक्टर यहां है जिसका नाम होता है Sylvia सिल्विया टायरी में कुछ लिख रहे होती है पर यह आईवी के बारे में ही होता है आईवी बहुत ही open minded है किसी से भी बात कर सकती है बहुत ही डैशिंग है आईवी के body पर tattoo है तो सिल्विया कभी नहीं कर सकती सिल्विया को आईवी की तरह ही बनना है जब यह सब इस spot पर hangout कर रहे होते है तो उनने जोर आवाज आती है county रोड तक जावे पहुषते है तो किसी ने गाड़ी से कुट्टे को उड़ाय होता है और चला गया होता है यह सब बहुत है तो कुट्टा तरब रहा है यह सिल्विया से देखा नहीं वो सबसे कहती है कि हमें इसे हॉस्पिटल लेकर जाना चाहिए बाकी लेटके कहे रहे होते हैं कि यह पेन में हैं इसे हमें मार डालना चाहिए आईवी तभी एक बड़ा से डढ़ना लेती है और कुत्ते को मार डालती है सिल्विया को बहुत ही बुरा लगता है इसके बाद हम देखते हैं कि सिल्विया प्रिंसिपल के ऑफिस में है यहाँ पर थोड़े टाइम में आईवी भी आ जाती है सिल्विया आईवी का टैटू देख रही होती है यह जो टैटू है यह ग्रेव पर आईवी का प्लान आया हुआ है इस तरह के इसे ड्रॉ किया गया है आईवी देखती है कि सिल्विया उसके टैटो में इंटरस्टेड है सिल्विया कहती है कि मुझे आईवी पसन है आईवी बोलती है कि death and life दोनों represent करते है इसके बाद सिल्विया आईवी से बुछती है कि तुम यहां क्यों हो आईवी ट्रबल में आ चुकी है क्योंकि scholarship से वो इस school में पढ़ती है उसके grades अफ कम आ रहे है तो इसलिए principal ने उससे बुलाया है फिर आईवी सिल्विया से बुछती है कि तुम यहां क्यों हो सिल्विया ने एक न्यूश चलने को call किया था और बोला था कि तुम्हारे यहां बॉम रखा हुआ है सब डर गए थे और बहुत inconvenience हुआ था आईवी कहती है कि तुमने ऐसा क्यों किया सिल्विया कहती है कि वहां का anchor मुझे पसंद नहीं आता उसने कहा था कि 18 साल के लेट किया गारी नहीं चला सकती क्योंकि वह बहुत ही unstable होती है फिर आईवी पुछती है कि तुमने एक call किया था यह कैसे उन्हें पता चल गया आईवी फिर figure out कर ली थी और कहती है कि वो तो तुम्हारे डैड ही थे सिल्विया थोड़े सा शर्मिंदा हो जाती है क्योंकि अपने डैड को ही उसने threat किया था यह करने के लिए बहुत ही daring लगी होगी इसलिए आईवी अब उससे impressed जब school छूट जाती है तो सिल्विया के फादर उससे लेने के लिए आते है सिल्विया के फादर उससे बहुत ही नाराज है वो कहते हैं तुम्हारी वज़े से 200 लोगों को हमको अफिस से बाहर निकालना पड़ा सिल्विया उन्हें सौरी कहती है पर फादर अब बहुत ही ज़ादा गुसे में है वो कहते हैं कि अब तुम grounded हो यानि कि सिल्विया अब कही भी बहार नहीं जा सकती इस incidence से सिल्विया के फादर का जॉब भी जा सकता है इसलिए वो और भी नाराज है ये दोनों गाड़ी में ही होते है तब ही आईवी आ जाती है आईवी इनसे lift मांगती है सिल्विया grounded है तो किसी को भी help नहीं कर सकती इसे सिल्विया के फादर उसे मना कर देते है सिल्विया बहुत ही request करती है तो इसके बाद आईवी को lift देने के लिए वो मान जाते है सिल्विया के फादर सिल्विया से पुछती है कि इसका नाम क्या है सिल्विया कहती है कि इसका नाम आईवी है सिल्विया को आईवी का नाम नहीं पता था तो कहती ही कि आईवी है एक्च्वल में आईवी का नाम आईवी नहीं तो कुछ अलग है पर इस मुवी में उसका नाम हमें बताया नहीं गया है आईवी पुछती है कि प्लीज मुझे फ्रंट सिट पर बैटने दो अगर वो बैक सिट पर बैटती है तो उसे तकलिफ होती है आईवी गाड़ी में बैटकर अपने पेर डैश ब्रोड पर रखती है सिल्विया के फादर इसे नोटिस करते हैं पर इग्नोर कर देते हैं नेक्स डे आईवी और सिल्विया फिर से मिलते हैं तो सिल्विया पूछती है कि तुमारा एक्च्छल नेम क्या है आईवी कहती है कि मेरा नाम मुझे पसन नहीं है तुमने मुझे आईवी पुकारा है तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है मेरी लाइफ मुझे फिर से स्टार्ट और करने का चांस मिलता है नए नाम के साथ इसलिए आईवी को आईवी नाम ही पसनाता है आईवी फिर सिल्विया के गले में एक लिंकलेस देखती है यह ब्लू डाइमंड होता है यह देखकर उसे बहुत ही पसनाता है सिल्विया कहती है कि मेरे फादर ने मुझे दिया है आईवी बोलती है कि तुम्हारे फादर तुमसे बहुत ही प्यार करते होंगे Sylvia कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है वो मेरे actual father नहीं है उन्हेंने मुझे adopt किया है इसलिए उन्हें बुरा लग रहा होगा इसलिए उन्हें ने मुझे buy कर कर दिया मेरी mother actual mother है Sylvia कहती ही कि मेरे original father black थे Sylvia के hells कर लियोते है तो इसलिए ये कहती है आईवी कहती है कि मेरे फादर मुझे बहुत ही हेट करते है मैं कभी भी उनसे सही से बात नहीं करवाती है मेरे फादर किस तरह से है इनने जानने के लिए उनकी रूमे में जब गई तो मुझे बहुत सारी मैगजिन्स मिले यह अडल्ड मैगजिन्स होती है चिल्विया पुछती है क्या इसी वज़े से तुम इस तरह के कबड़े पहनती हो आईवी को उसके फादर से attention मिल सके इसवजे से वो इस तरह से रहती है ये दोनों बाते करते करते सिल्विया के घर तक आ चाते है ये घर बहुत ही बड़ा होता है, आईवी बिलिव नहीं कर पाती है, सिल्विया को उसका हाउस पसंद नहीं आता, वो कहती ही कि इतना बड़ा है तो यहां लोगों को में धोन नहीं पाती है, सिल्विया और आईवी के स्कूल में कोई भी फ्रेंड नहीं है, इसे से भी बाते नहीं कर सकती, पर एक दूसरे से अच्छी बाते कर रही है, तो एक दोनों की फ्रेंड बन जाती है, सिल्विया आईवी को अपने घर में इन्वाइट करती है, सिल्विया कहती है कि मेरी मॉम से मैं तुम्हें नहीं मिला सकती मैं गिरते होक्त ब्रिटेंड करूंगे कि मैं ऊड़ रही हू सिल्विया कहती है कि मैंने भी एक बार सुसाइड करने का ट्राय किया था उसने अपनी नर्स काट ली थी तब ही सिल्विया की मदर वहाँ जाती है सिल्विया की मदर ये सुनकर हैरान होती है क्योंकि Sylvia ने कभी ये किया ही नहीं था Sylvia फिर अपनी मदर को सुलाने के लिए उसके रूम में लेकर जाती है मदर नाराज है और कहती है कि इस तरह के क्यों तुम बाते कर रही थी अगर तुम्हें लोगों के सामने प्रिटेंड करना बढ़ रहा है तो तुम्हारे रियल फ्रेंड्स है ही नहीं मदर को आईवी भी पसंद नहीं आती कहती है किस तरह के लड़की से तुम फ्रेंड्शिप कर रही हो उसका कैरेक्टर सही नहीं है तब ही आईवी वहाँ आ जाती है और Sylvia ऐसे कहती है कि मेरी वज़े से ट्रबल हो रहा है मैं अब यहाँ से जाती हूँ मदर को बुरा लगता है और आईवी से बात करने लग जाती है मदर बुछती है कि तुम रहती कहा हो आईवी कहती है कि मेरी एंड के साथ रहती हूँ आईवी की मदर ड्रगिस थी और इसी वज़े से वो मर गई है उसके फादर भी जेल में आते जाते रहते हैं इसी वज़े से अपनी एंड के साथ ही रहती है उसके एंड उसे पसंद नहीं करती फिर यह उसे वहार रहना पड़ता है यह दोनों बात कर रहते हैं तब इस मास का ब्लॉक निकालने में आईवी नहीं डरती सिल्विया की मदर को अब आईवी अच्छे लगने लग जाती है आईवी डेट से नहीं डरती उसे लगता है कि एनरजी एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में जाती है और वो मरने से पहले बहुत सारी चीज़े करना चाती है और वो गरीब है पर वो गरीब नहीं मनना चाती मनने से पहले एक बड़ा सा हाउस हो उसके पास भी एक गाड़ी हो यह सब वो चाती है और कि सिल्विया के पास जो है यही वो पाना चाती है इसके बाद सिल्विया हम से कहती है कि आईवी और मैं बहुत ही अच्छी फ्रें की थी आईवी कहती है कि मैं समझ सकती हो तुमने ऐसा क्यों कहा होगा इसके बाद नेक सिन में हम देखते हैं कि पूल के पास आईवी हैंग आउट कर रही होती है तब इस सिल्विया के फादर वहाँ जाते हैं फादर अपने ओफिस के लोगों के लिए पार्टी रखने वाले क्योंकि उन्हें अपने ओफिस के लोगों को फिर से इंप्रेस करना है वरना इनकी जौब जा सकती है सिल्विया उन्हें इसके लिए help करने वाले है तो इसी subject से आईवी उनसे बाते करने लग जाती है बाते करते करते आईवी फादर से कहती है कि मेरे शूस वहाँ सिला कर फादर से ये शूज पानी में गिर जाते हैं आईवी स्मोके का फाइदा उठाती है और कहती है कि 150 डॉलर्स किये थे फादर इस पर कुछी बोलते नहीं और ये पैसे उसे दे देते हैं ये वैसे लेते वक्त भी सिल्विया के फादर को आईवी टीज करती है इसके बाद नेक सिन में हम देखते हैं कि सिल्विया के रूम में जब आईवी होती है तो सिल्विया को एक कॉल आता है पर ये आईवी उठा लेती है जिस दिन सिल्विया के फादर की पार्टी होने वाली है उसी दिन सिल्विया के फ्रेंड उसे कही लेकर जाना चाते है यही इन्फॉर्म करने के लिए उसके फ्रेंड ने उसे कॉल किया होता है पर ये आईवी उठाती है और उन्हें कहे देती है कि सिल्विया उस दिन फ्री है आईवी को पता होता है कि उस दिन पाटी है पर फिर भी ये जान बुझ कर ये करती है सिल्विया की मदर और फादर ये दोनों हमेशा जखरते रहते है एक दिन ऐसा ही होता है तो सिल्विया बहुत ही अपसेट होकर वहाँ से चली जाती है आईवी और ये दोनों एक जगा पर बैठते हैं तो सिल्विया कहीती ही कि आज मेरा स्कूल जाने का थोड़ा भी मन नहीं है तो आईवी कहीती है कि चलो कही अलग जगा पर चलते हैं येसे डिरेक्टली टाट्टु बलवाने के लेकर आती है सिल्विया बहुत ही डर रही होती है क्योंकि टाट्टु नहीं बनवा सकती है अगर किसी को भी पता चला तो बहुत ही बड़ा बख्रेडा हो जाएगा उसकी मदर उसे पूछ सकती है कि रसोडे में कौन था मैं थी, तुम थी, मैं थी, तुम थी कौन था आईवी उसे बोल रही होती है कि कुछ भी नहीं होगा, तुम्हें करवालो सिल्विया कहती है कि तुमारे लिए तु ठीक है, तुम उसी तरह की लड़की हो Ivy को आजिप लगता है वो गहती है कि तुम बोल क्या रही हो तुमीचे समझती क्या हो इस बात पर इन दोनों का जगडा हो जाता है और Sylvia वासे जा रही होती है जाते जाते Ivy उसे रोक लेती है गहती है कि पैसे तो दे कर जाओ मेरे पास थोड़े से भी पैसे नहीं है सिल्वियों से पैसे दे देती है और चली जाती है दो मेरिट में फिर से वापस आ जाती है वो कहती है कि इस पैसों में 100 डॉलर्स की एक नोट है आईवी से ये वापस लना जाती है आईवी उसे दे रहे होती है पर ये नोट छोड़ती ही नहीं सिल्विया को भी उनका जगड़ा हो गया तो ये बहुत ही बुरा लगता है सिल्विया भी हस देती है और बेट जाती है ये दोनों जब बाहर आती है तो उसने भी टैटू करवा लिया है ये दोनों एक जगा पर बैठी हुई है सिल्विया कहती है कि मैं तुम्हारी तरह प्रिटी नहीं हूँ उससे भी प्रिटी बनना है आईवी कहती है कि तुम सिर्फ ज़रा लेट हो तुम ये आगे चल कर बहुत ही ब्यूटिफुल लगोगी आईवी सिल्विया के बाल सहलाने लग जाती है बहुत पास आजाती है उसे किस करती है आईवी कहती है कि तुम से प्यार कर रही हो सिल्विया को अजिब लगता है और वहाँ से वो चली जाती है इसके बाद हमें सिल्विया के फादर आफिस में दिखते है वो अपने कोवरकर से बात कर रही होते पर यह बहुत ही परिशान है कोवरकर बुचता है कि तुम आज इतने परिशान क्यों हो सिल्विया की मदर बहुत ही बीमार है तो इन्हें बहुत ही बुरा लग रहा है अगर मदर को कुछ हो गया तो यह जी नहीं पाएंगे इनकी जौब भी जा सकती है तो इसका भी उन्हें टेंशन है अपने कोवरकर से पुछते हैं कि जो पार्टी में थ्रोग कर रहा हूं इससे क्या कुछ फरक पड़ेगा यह कोवरकर कहता है कि सब लोग वहाँ आएंगे वो मज़े करेंगे और वहाँ से चले जाएंगे और उन्हें जो डिसिजन लेना है तो इनोकरीबन रखना है या नहीं यही वो लेंगे इससे कोवरक नहीं पड़ेगा रात में सिल्विया की मदर खिड़की के पास खड़ी हुई होती है उसे हमेज़ा सुसाइड के थौट्स आते रहते हैं सिल्विया खिड़की से उसे दूर निकालती है और बेड़ पर सुला देती है सिल्विया अपनी मदर से बात करने लग जाती है वो गहती है कि मुझे तुम्हारे बारे में कुछ भी पता नहीं है वो अपनी मदर को जानना चाती है, बहुत सारी उसे बाते करना चाती है, पर मदर विमार है, तो उसे कुछ भी करनी पा रही रात में हम देखते हैं कि सिल्विया के फादर एक प्लेट लेकर उपर जाकर खा रहे होते हैं इसमें स्वीट से जो उने नहीं चलते तो छुप छुप कर एक खा रहे होते हैं तब यहाँ पर आईवी आ जाती है आईवी इनका मजाग लेने लग जाती है आईवी कहती है कि मुझे तुम इस तरह से पसंद हो तुम जब डिवी पर होते हो तो एक कंट्रोल में होते हो जिस तरह से सब लोग होते हैं उस तरह से मैं तब नहीं देख पाती पर जब इस तरह से तुम होते हो तो मुझे तुम अच्छे लगते हो अपनी हुमन साइड तुम और भी दिखाया करो Sylvia के फादर के हाथ पर चोट लगी होती है ये चोट आईवी देखती है और उसे किस करकर वहाँ से चली जाती है फादर आईवी से अट्रक्टर है और उनने पता है कि ये गलज है तो अपने आपकर हो कंट्रोल करते हैं इसके बात आता है पार्टी का दिन Silvia अपने फादर को help करने वाली है पर Silvia के friends वह आ जाते है Silvia कहती कि वो नहीं आ सकती वो उसके friends उसे pressureize करते है फादर भी मना कर रहे होते है पर इवी कहती है यह सब confusion मेरी वजहे से हुए है तो Silvia की जगा पर वो अब फादर को help करने वाली है जब party स्टार्ट हो जाती है तो सिल्विया के मदर का एक beautiful trace होता है जो आईवी पहन लेती है सिल्विया के father जब देखती है तो उन्हें आईवी बहुत ही beautiful लगती है आईवी को compliment करती है आईवी drink सर्व कर रही होती है सिल्विया के father पहले alcoholic थे तो अब वो drink नहीं कर सकते है पर फिर भी आईवी उन्हें drink दे देती है इस party में मदर उपर से सब देख रही होती है वो भी पहले बहुत ही मजे करती थी सब party में आना जाना उसे पसंद था पर आप यो कुछ भी नहीं कर पाती मदर को party चलती हुई देखकर बहुत ही बुरा लगता है और decide करती है कि फिर से वो ready हो जाएगी party खतम होती है और father के पास आईवी आती है music चलाती है और dance करने लग जाती है father भी आईवी के पास आते है और उसके साथ dance करने लग जाते है इन दोनों ने एक दूसरे को हक किया है तो ये सिल्विया की मदर आकर देख लीती है ये heart broken हो जाती है अपने room में चले जाती है और सिल्विया के father भी उसके पास आते है ये बहुत guilty महसुस कर रहे है तो डिदर में आईवी भी आती है आईवी कहती है कि मैंने आज तुम्हारा dress पहना था इसलिए सब मुझे compliment कर रहे थे तुम्हारे husband किचन में आये तो तुम्हें यात करकर ये रो रहे थे मैंने उन्हें सहारा दिया था सिल्विया के मदर को है सच लगता है आईवी उसी drink बना कर देती है और मदर ये ही सो जाती है फादर के पास आकर आईवी जान भूज कर ग्लास किरा देती है ये उठाने के लिए फादर जुकते है और उसके लेक को किस करने लग जाते है क्योंकि अब वो बहुती drunk है और अपने आपको control नहीं कर पा रहे है थोड़ी देर में इन्हें realize होता है कि जो कर रहे है गलत कर रहे है और वहाँ से चले जाते है रात में जब सिल्विया घर पर आती है तो उसका डॉग आईवी के साथ सोया हुआ होता है यह उसे देख कर बहुत ही जेलस मैसूस होता है आईवी सिल्विया के डॉग को snacks देती है इसे वज़े से उसका डॉग हमेशा उसके साथ रहता है next day हमें देखता है कि आईवी सिल्विया के मदर के कार के पास है वो अंदर बेट जाती है जब सिल्विया देखती है तो बहुत ही जेट जाती है वो कहती है कि मेरी मदर की एक कार है तुम इसमें नहीं बेट सकती है वो आईवी को दोके बास बोलती है क्योंकि उसकी मदर की कार में वो बेटी है और सिल्विया का डॉक अब आईवी के साथ ही रहता है आईवी के दीग ऐसा नहीं है तुम्हारा डॉक तो तुम्हारा ही है इन दोनों में और भी जगड़ा हो जाता है और एक दुसरे से वो competition करने लग जाती है ये डॉक को बीच में रखते है और दोनों उसे call करती है डॉक बीचारा confused होता रहता है उसे किस के पास जाना है लास्ट में आईवी डॉक को जो snack खिलाती है वो snack का आवाद्स करती है और डॉक आईवी के पास चला जाता है सिल्विया नाराज होकर वहाँ से निकल जाती है नेक्स डे स्कूल से आईवी को लेने के लिए सिल्विया के फादर आते है आईवी उस पर चीड़ी हुई है कल रात आईवी के साथ उन्हेंने कुछ भी नहीं किया इसी वज़े से आईवी अब उन पर चीड़ी हुई है ये गाड़ी में नहीं बैठती है सिल्विया के फादर कहते है कि गाड़ी में बैठो उसे वो फोर्स कर रहे होते है तो आईवी कहती है कि तुम मेरे फादर नहीं हो सिल्विया के फादर कहती है कि हाँ मैं तुम्हारा फादर नहीं हूँ इसके बाद उसके गाड़ी में बैठ जाती है अब फादर कहते है कि जो भी सब हमारे बीच में हुआ था यह नहीं हो सकता आईवी कहती है कि यह तो हो चुका है फादर कहती है में स्टॉप कर सकता हो आईवी कहती है गाड़ी यही पर रोग तो आईवी कह रहे हुती है उसे हैंडल कर सकती है इसके बाद सिल्विया के फादर गाड़ी जंगल में लेकर जाते है और ये दोनों एक दूसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है जब आईवी रात में घर आती है तो सिल्विया को डोर ओपन करने के लिए कहती है कहती है कि अगर तुमने मुझे इंटर दी तो ही मैं घर में आऊंगी सिल्विया भी आईवी को माफ कर देती है और इसे घर में आने देती है नेक्स डेम देखती है कि सिल्विया की मदर खिड़की पर खड़ी हुई होती है वहाँ पर आईवी आती है आईवी बुछती है कि मुझे पता है कि तुम कभी कभी सुसाइड करने का सोचती हो मदर कहती ही कि हाँ मैं सोचती हूँ ये बोल कर आईवी डारेक्ली सिल्विया की मदर को धक्का दे देती है ये सुनकर सिल्विया मदर की रूम में आ जाती है पर आईवी वहाँ छुप गई होती है अब मेमोरेल होता है और सिल्विया को लगता है कि उसकी मदर बहुत ही अकेली थी और उसे बहुत ही बुरा लगता है रात में सिल्विया सो नहीं पाती है तो अपनी मदर की रूम में पर अपनी मदर की भेट पर अप आईवी सोई हुई है वो आईवी से बुछती है कि तुम यहाँ क्या करी हो आईवी कहती है कि तुम्हें अकेला रहना था इसे वज़े से मैं यहाँ आकर सोई हूँ सिल्विया बोलती है, मेरी मदर से मुझे बहुत सारी बाते करनी थी, उसे कुछ चीजे मुझे कहने थी, वो मैं नहीं कह पाई, आयवी बोलती है, तुम प्रिटेंड करो, कि मैं ही तुम्हारी मदर हूँ, और सब कुछ बोल दो, सिल्विया अपनी मदर से बात करी है, इसा प बहुत जिलस थी, सब लोग तुमे बहुत प्रिटी मानते थे, और मैं उतनी प्रिटी नहीं थी, मैं इस घर में बहुत ही और थी, वो फिर कहती है कि मैंgesا के do का कलश हुआ है आईवी को सही से ड्राइव करना नहीं आता पर फिर विए ड्राइव कर ही रही हुती है जब एक कार में होते है तो आईवी एक गाना गुंगुना थी है सिल्विया को गाना सुनकर सस्पीशन आता है वो आईवी से पुछती है कि गाना तो मेरी मदर सुनती थ यह तुम किसी गुनगुना रही हो Sylvia की मदर सिर्फ उसके बढ़े पर इंगाना लगाती है जिस दिन Sylvia की मदर मरी थी उस रूम में यही गाना चल रहा था Sylvia कहती है कि मेरी मदर जब suicide कर रहे थी तब तुम उसके रूम में थी आईवी डर कर चिट कर कहती है कि तुम मुझे अक्यूस करती हो वो खोदी चिलाने लग जाती है कि सब लोग मुझे हमेशा अक्यूस ही करते रहते है इन दोनों में फाइट होती है और इनकी गाड़ी एक जगा पर टकरा जाती है इसमें सिल्विया के सर पर चोट आती है और यह वो बेवश होकर गिर जाती है आईवी को जादा चोट नहीं आती तो सिल्विया को ड्राइवर सीट पर वो बिठाती है और पुलिस को कॉल कर देती है इसके बाद हॉस्पिटल में उसके फादर उसे मिलने के लिए आते है नरस ने फादर को कहा है कि उसके सर पर जोटाई है इसलिए वो हनुसिनेट कर सकती है जब फादर सिल्विया से मिलते है तो सिल्विया कहती है कि यह सब आईवी ने किया है पर फादर उस वर बिलिव नहीं करते सिल्विया को अब लगता है कि उसके मदर की मरने के पीछे आईवी का ही हाथ है रात में वो सो नहीं पाती प्योंकि उसकी मदर उसे दिखती है इसके बाद वो हॉस्पिटल से छुप कर निकल जाती है वो डायर्क लिए अपने घर पर आती है घर पर आकर वो देखती है तो उसके फादर और आईवी ये दोनों एक दूसरे के साथ इंटिमेट हुए हुए है उसकी मदर की जगा अब आईवी ने ले ली है सिल्विया के फादर उसे नोटिस करते है सिल्विया वहाँ से भाग जाती है तो सिल्विया के पीछे पीछे उसके फादर जाते है सिल्विया को ढूननी पाते है फिर से आईवी के पास आते है आईवी के बोड़ी चेक करते है तो एक्सिडन्ट से उसके बोड़ी पर मार्क होते है अब वो समझ जाते हैं कि आईवी ने जूट कहा था वो आईवी को छोड़ कर फिर से सिल्विया को ढूणने के लिए निकल पड़ते हैं आईवी ढूणते ढूणते घर के बाहर आ गई थी तो गिली हो चुकी है वो उपर जाती है सिल्विया की मदर का गाउन पहन दिये और फिर से वो भी घिड़की के पास आकर खड़ी हो जाती है सिल्विया नीचे ही चुपी होती है वो उपर आ जाती है घिड़की के पास आईवी को कहती है कि मरी मदर को तुमने मारा है ऐवी कहती ही कि वो मरना जाती थी इसलिए मैंने सब किया हम अब सब family बन सकते है सिल्विया बहुत ही चेड़ी हुई होती है उसे कहती ही भाड में जाओ और उसे धक्का दे देती है ऐवी नीचे गिर कर मर जाती है अब सिल्विया मूवी के last में कहती है कि वो JCB थी पर मैं उसे प्यार करती थी मैं अभी भी उसे मिस करती हूँ यही पर यह movie एंड हो जाती है अगर आपको यह वीडियो अचा रहागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा यह बहुत सारी इस तरह की movies लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटकेशन आइकान दवाना भी मत भूले है हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं movie के साथ तब तक के लिए थैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखिये